Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2022 में। Indian Society के current affairs के रिवीजन का ये हमारा तीसरा लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम November महीने के Indian Society के current affairs को रिवाइज करेंगे।
इस सेशन का first important article
national formulary of India के बारे में है। इंडियन फार्माकोपिया कमीशन ने, जो कि ministry of health and family welfare के तहत आते हैं, उन्होंने नेशनल फॉर्मुलरी को इसका जो सिक्स्थ एडिशन है उसे अभी हाल ही में लॉन्च किया। अब भला ये है क्या? आसान भाषा में कहूं तो एक किताब है नेशनल फॉर्मुलरी। कैसी किताब है? एक ऐसी किताब है जिसमें यह बताया गया है कि कौन सी दवाई कब और कैसे दी जानी चाहिए, ताकि लोगों को गलत दवाई ना दी जाए, गलत तरीके से ना दी जाए। फॉर्मुलरी कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जिसे एक ऑफिशियल बॉडी पब्लिश करती है, ऐसा नहीं कि किसी ने भी बना दिया। तो जैसे कि इसे इंडियन फार्माकोपिया कमीशन ने बनाया है और पब्लिश किया है, मींस कि ऑफिशियली इसे पब्लिश किया गया। ये मेडिसिन्स के रैशनल यूज को प्रमोट करता है, काइंड ऑफ गाइडिंग डॉक्यूमेंट है जिसमें सभी क्लिनिशियंस, हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स के लिए गाइड्स, गाइडलाइंस हैं कि आप कैसे पेशेंट्स को दवाइयां दें। फर्दर 2021 का जो एनएफआई है, यानी कि नेशनल फॉर्मुलरी ऑफ India, इसमें do not miss the critical and do not overload, इस प्रिंसिपल पे वर्क किया गया है कि जो भी क्रिटिकल केयर है उस पर ध्यान दिया जाए और आवश्यकता से अधिक दवाइयां ना दी जाएं, जो रिक्वायर्ड है वही दी जाएं। प्रॉपर अपेंडाइसिस, चैप्टर्स और ड्रग मोनोग्राफ्स दिए गए हैं, क्या कैसे यूज होना है। नेशनल हेल्थ प्रोग्राम और national list of essential medicines के संज्ञान में अलाइन करके इस डॉक्यूमेंट को तैयार किया गया है। इंडियन फार्माकोपिया कमीशन की बात करते हैं, ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशन है, ministry of health and family welfare के तहत काम करता है। मिनिस्ट्रीज कई बार यूपीएससी पूछती है तो ध्यान रखिएगा। ये दवाइयों के स्टैंडर्ड्स, उनकी आइडेंटिटी, प्योरिटी, स्ट्रेंथ सब डिसाइड करते हैं कि कैसे उनका इस्तेमाल ह्यूमन बींग्स के लिए या एनिमल्स के लिए किया जा सकता है। ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है, मेडिसिन की क्वालिटी को इंप्रूव करने के लिए पब्लिश किया जाता है। जेनरिक मेडिसिन के रैशनल यूज को ये प्रमोट करते हैं। जेनरिक मेडिसिन ऐसी होती हैं मेडिसिन जो ब्रांडेड मेडिसिन जैसी ही होती हैं, लेकिन उन्हें थोड़ा सस्ता बनाया जाता है, उनका वर्क लगभग वही होता है, तो ये ज्यादा यूज करने के लिए अफोर्डेबल होती हैं। हमारा next article Bhasha Sangam initiative for schools के बारे में है। यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर ने भाषा संगम इनिशिएटिव लॉन्च किया है स्कूल्स के लिए। फर्दर एक मोबाइल ऐप और एक क्विज ऐप भी लॉन्च किया गया है, वो तो साइडलाइंस में है, ठीक है। क्या होता है, सपोज करिए कि एक व्यक्ति की जो फर्स्ट लैंग्वेज है या नेटिव लैंग्वेज है या मदर टंग है वो मराठी है, बंगाली है, हिंदी है या फिर तमिल है, तेलुगु है। हम अपनी मदर टंग के अलावा कितनी लैंग्वेजेस जान रहे होते हैं?
हम और भी लैंग्वेजेस के बारे में बेसिक जानकारी रखें, ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि इंडिया एक डाइवर्स कंट्री है। इसका प्रयास तो स्कूलिंग के लेवल पर ही होना चाहिए। तो ये जो इनिशिएटिव है ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का इनिशिएटिव है, जिसे एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत लॉन्च किया गया है, ताकि जो आम बोलचाल की भाषा में सेंटेंसेस इस्तेमाल किए जाते हैं हम उनको जो 22 लैंग्वेजेस हमारे एट्थ शेड्यूल में दी गई हैं उनमें से किसी एक और लैंग्वेज में सीखें apart from our mother tongue. इसे डेवलप किया गया है एनसीईआरटी के द्वारा। ये पूरा जो प्रोग्राम है National Council of Education Research and Training. Idea ये है कि बेसिक कन्वर्सेशनल स्किल आए मदर टंग के अलावा किसी भी एक और लैंग्वेज में जो हमारी 22 भाषाओं में से एक है। इसके लिए जो भी सपोर्ट रिक्वायर्ड है वो हमें दीक्षा, ई पाठशाला और 22 बुकलेट के फॉर्म में मिल जाता है। जो मोबाइल ऐप है ये इनिशिएटिव है डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन का, माई गॉव के साथ उन्होंने मिलकर ये लॉन्च किया है। 100 सेंटेंस इन्होंने एवरीडे यूसेज के अभी ऐप में डाले हैं, जो रोमन स्क्रिप्ट में, लैंग्वेज की जो ओरिजिनल स्क्रिप्ट है उसमें और ऑडियो फॉर्मेट में भी अवेलेबल होंगे। मे भी आने वाले समय में इसमें कुछ और भी स्टेटमेंट्स अवेलेबल हो जाएं। एक भारत श्रेष्ठ भारत की बात करते हैं। देखिए, हर इनिशिएटिव का एक कीवर्ड होता है। एक भारत श्रेष्ठ भारत का जो कीवर्ड है that is to promote engagement. 2015 में इसे लॉन्च किया गया था ताकि जो अलग-अलग स्टेट्स और यूटी हैं इनमें आपस में जो डाइवर्स कल्चर है वो एक साथ एक दूसरे जो स्टेट के लोग हैं, यूटी के लोग हैं, वो जानें और देश की यूनिटी और इंटीग्रिटी स्ट्रांग हो। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का ये इनिशिएटिव है। इसमें एक बार में किसी एक स्टेट को दूसरे स्टेट के साथ पेयर कर दिया जाएगा या फिर एक स्टेट को किसी यूटी के साथ पेयर कर दिया जाएगा। अब ये दोनों प्रोग्राम चलाएंगे, यहाँ के लोग यहाँ जाएं, वहाँ के कल्चर, क्यूजीन, खाना पीना, जो इवेंट्स हैं, टूरिज्म है, लिटरेचर है, लैंग्वेज है, उसके बारे में सीखें और जानें।
हमारा next article central sector plan scheme के बारे में है। Union minister for social justice and empowerment ने रिलीज किया है एक training module central sector plan scheme के लिए। देखिए, इस प्लान स्कीम में होता क्या है कि भारत देश में कई सारे दिव्यांगजन हैं, उन्हें कुछ सर्विसेज अवेल करनी होती हैं, तो जो भी लोग उन्हें सर्विस देते हैं वो उनके प्रति संवेदनशील हों और एलिजिबल हों। ये सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट के या लोकल बॉडीज़ के या जो अदर सर्विस प्रोवाइडर्स हैं वो सबके लिए होता है। 2015-16 से ही इसे स्टार्ट किया गया है। रिहेबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया इसकी नोडल एजेंसी है। जो स्कीम है इसमें वेरियस गवर्नमेंट इंप्लीमेंटेशन एजेंसीज को शामिल किया जाता है। आरसीआई जनरल गाइडलाइन डिसाइड करती है। आरसीआई का यहाँ पे मतलब रिहेबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया से है। वो बताते हैं कि आप कैसे जो गवर्नमेंट फंक्शनरीज हैं उन्हें सेंसिटाइज कर सकते हैं, उन्हें ट्रेन कर सकते हैं कि वो दिव्यांगजन को अच्छी सर्विस दें।
सेपरेट ट्रेनिंग मॉड्यूल्स बनाए जाते हैं हेल्थ और अलाइड प्रोफेशनल्स के लिए, एजुकेशनल फंक्शनरीज के लिए, ग्रास रूट लेवल पे काम करने वाले लोगों के लिए, senior and mid level functionaries के लिए, सभी लोगों को ट्रेन किया जाता है कि आपको दिव्यांगजन के साथ कैसे व्यवहार करना है, उन्हें कैसे सर्विसेज प्रोवाइड करवानी है। रिहेबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया, ये एक स्टैच्यूटरी बॉडी है, department of empowerment of persons with disability या दिव्यांगजन से ये बिलोंग करती है, ministry of social justice and empowerment के तहत आते हैं। आरसीआई को 1986 में एक Society की तरह रजिस्टर किया गया है। आरसीआई उन सभी सर्विसेज को मॉनिटर करता है जो पर्सन्स विद डिसेबिलिटी को दिए जाते हैं। क्या स्टैंडर्ड सिलेबस का होगा ये डिसाइड करते हैं और सेंट्रल रिहेबिलिटेशन रजिस्टर भी तैयार करते हैं। ये प्यूनिटिव एक्शन भी लेते हैं अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जो दिव्यांगजन को सर्विस देने के लिए एलिजिबल नहीं है लेकिन दे रहा है, तो उनके खिलाफ एक्शन भी ये लेते हैं।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल स्माइल स्कीम के बारे में है। नाम पर जाइए, कुछ ऐसा करना है कि कोई मुस्कुराए। Ministry of social justice and empowerment ने फॉर्मुलेट किया है इस स्कीम को ताकि मार्जिनलाइज्ड इंडिविजुअल्स की मदद की जा सके, उन्हें सपोर्ट किया जा सके। इंडिया में बेगरी एक बहुत बड़ी समस्या है। कई सारे लोगों के पास आजीविका के साधन नहीं है और वो मजबूर हैं बेगरी की प्रैक्टिस में, उन्हें कोई सहायता दी जाए। इसके पहले स्कीम्स हुआ करती थी बेगरी के लिए भी और ट्रांसजेंडर्स के लिए भी। उन दोनों स्कीम्स को मर्ज कर दिया गया है और इस स्माइल स्कीम को लॉन्च किया गया है। क्योंकि ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के बहुत सारे लोग बेगरी की प्रैक्टिस में आपको इन्वॉल्व मिल जाएंगे, ऑब्वियसली उनके पास और ऑप्शंस नहीं होते हैं। स्माइल का फुल फॉर्म है support for marginalised individual for livelihood and enterprise. उनके पास जो विकल्प नहीं है लाइवलीहुड के, हम उसे प्रोवाइड करवाने की कोशिश करें ताकि उन्हें बेगरी के स्ट्रैप से निकाला जा सके। फोकस होगा रिहेबिलिटेशन पे, उन्हें मेडिकल फैसिलिटीज दी जाए, काउंसलिंग की जाए, बेसिक डॉक्यूमेंटेशन किया जाए, कौन लोग हैं, उनके एजुकेशन, स्किल डेवलपमेंट और इकोनॉमिक लिंकेजेस पर भी फोकस किया जाए ताकि वो अपने लिए आजीविका कमा सकें। इसकी सब स्कीम भी है central sector scheme for comprehensive rehabilitation, जो ऐसे लोगों के लिए है जो बेगिंग में इन्वॉल्व हैं, उन्हें रिहेबिलिटेट किया जाए। इसे स्टेट और यूटी की जो गवर्नमेंट है, लोकल अर्बन बॉडीज हैं, वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, कम्युनिटी बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन सीबीओ, उनके साथ मिलकर लॉन्च किया जाएगा या इंप्लीमेंट किया जाएगा। इंडिया में बेगर्स की बात करें तो 2011 का डेटा हमारे पास ऑफिशियली अवेलेबल है। उस समय 4,13,670 बेगर्स काउंट किए गए थे, जो ऑब्वियसली अब ये संख्या बढ़ चुकी होगी क्योंकि पॉपुलेशन भी ऑब्वियसली बढ़ी है।
हमारा first article autism spectrum disorder के बारे में है। इंडियन रिसर्चर्स ने अभी हाल ही में एक कंपाउंड डेवलप किया है, नाम दिया है 6 बायो। क्या करेगा ये कंपाउंड? ये कंपाउंड ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर, इसके ट्रीटमेंट का एक बेटर मेथड प्रोवाइड करेगा। ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर के साथ एसोसिएट होती है इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी, आप इसे ASDID बोल सकते हैं। अब भला ये ऑटिज्म क्या होता है?
जब एक बच्चा जन्म लेता है तो समय के साथ उसका मेंटल और फिजिकल डेवलपमेंट होता है। अब भला इसमें क्या बुराई है, होना चाहिए, अच्छी बात है, लेकिन क्या सबका होता है? नहीं। 160 में से पूरी दुनिया में एक बच्चा ऐसा होता है जिसका मेंटल डेवलपमेंट उतना अच्छा नहीं हो पाता जितना होना चाहिए, और तब स्थिति पैदा होती है ऑटिज्म की। ऑटिज्म एक कंडीशन है, एक स्थिति है जिसमें जो ब्रेन है वो पूरी तरीके से बढ़िया तरीके से डेवलप नहीं हो पाता। प्रभाव क्या पड़ता है कि एक व्यक्ति के चीजों को देखने का नजरिया प्रभावित होता है, वो बाकी लोगों से सोशलाइज नहीं हो पाता, मतलब आसानी से जुड़ नहीं पाता, उसे लोगों से इंटरैक्ट करने में या कम्युनिकेट करने में प्रॉब्लम होती है। ऑटिज्म में को अकरिंग कंडीशंस क्रिएट हो जाती हैं। को अकरिंग कंडीशंस का मतलब यह है कि एक ऐसी स्थिति जो वो बार-बार दोहराता है, जैसे कि एपिलेप्सी, मिर्गी का आना, डिप्रेशन, बार-बार परेशान हो जाना, एंग्जाइटी, अटेंशन डेफिसिट, किसी भी चीज पर ध्यान ना दे पाना, और हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर, किसी भी बात पर बहुत ज्यादा उत्तेजित हो जाना या हाइपर एक्टिव हो जाना। यह प्रॉब्लम होती है जब कोई बच्चा ऑटिज्म का शिकार होता है। कॉज क्या हो सकते हैं? कॉज दोनों ही हो सकते हैं, इन्वायरमेंटल कॉज भी हो सकता है, जेनेटिक फैक्टर्स भी कारण बन सकते हैं ऑटिज्म का। सिम्टम्स क्या होते हैं? क्या हमें पता चल पाता है कब की कोई व्यक्ति, कोई बच्चा ऑटिज्म की चपेट में है या नहीं है? यूजुअली एक साल की उम्र के भीतर ही अंदाजा लग जाता है कि बच्चा ऑटिज्म का शिकार है। कई बार समझ पाना मुश्किल होता है, लेकिन 2 से 3 साल तक के बच्चे में ये क्लियर हो जाता है कि हाँ, ये ऑटिज्म की समस्या से ग्रसित है। दुनिया भर में 160 में एक बच्चा एएसडी का शिकार हो ही जाता है, ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर। क्या ट्रीटमेंट का कोई मैकेनिज्म है? देखिए, एज सच कोई दवा नहीं है जो ऑटिज्म को ट्रीट कर सकती हो। इसमें मेजरली जो सिम्टम्स होते हैं हम उन्हें ही ट्रीट करते हैं। जैसे कि अगर मिर्गी आ रही है तो हम उसको ट्रीट करने की कोशिश करते हैं। अगर नींद नहीं आ पा रही है, स्लीपिंग इश्यूज हैं, तो उसे एड्रेस करते हैं। सारे सिम्टम्स तो ट्रीट कर पाना पॉसिबल नहीं हो पाता। सिक्स बायो कंपाउंड ये क्या करेगा? इसके अंदर पोटेंशियल है कि एक व्यक्ति की डेली एक्टिविटी जो एएसडी की वजह से प्रभावित होती है वो उसमें सुधार कर सकता है। ध्यान देने वाली बात यह है कि 2016 में right of persons with disability act में बदलाव किया गया। पहले इसमें केवल 7 प्रकार की डिसेबिलिटी ही थी, जिसे बढ़ाकर 21 प्रकार की डिसेबिलिटी की गई। जब ये एडिशन हुआ तो उसमें ऑटिज्म को भी ऐड किया गया, यानी कि एएसडी, ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर, अब पर्सन्स विद डिसेबिलिटी एक्ट 2016 का पार्ट है। इसे इसके पहले तक लार्जली इग्नोर किया जाता था और डिसेबिलिटी में काउंट नहीं किया जाता था। इसीलिए डिसेबिलिटी के कारण जो सरकार रियायतें देती है, सुविधाएं देती है, वो ऐसे लोगों को नहीं मिल पाती थी। लेकिन अब ऐसा नहीं है, तो आप ये भी जानते रहिए।
हमारा next article national achievement survey के बारे में है। हम इसके जरिए ये देखते हैं कि क्लास थर्ड, फिफ्थ और एट्थ के बच्चे, उनकी कॉम्पिटेंसी क्या है।
ये सर्वे हर तीन साल में एक बार होता है। लास्ट टाइम 2017 में हुआ था, तो फिर तो 2020 में होना चाहिए था। अभी 2021 में इसकी बात क्यों कर रहे हैं? 2020 में कोविड था तो हो नहीं पाया। वैसे तो तीन साल में होता है, लेकिन इस बार चार साल में हुआ। यहां पर हम स्टूडेंट्स की लर्निंग को एसेस करते हैं। इस सर्वे को कंडक्ट किया जाता है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के सुपरविजन में। ये स्ट्रक्चर्ड फीडबैक तैयार करता है डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और नेशनल लेवल पे, जिसका इस्तेमाल हम पॉलिसी प्लानिंग और पेडोलॉजिकल इंटरवेंशंस, मतलब पढ़ाई में जो भी इंटरवेंशन रिक्वायर्ड है उसके लिए करते हैं, ताकि क्वालिटी लर्निंग स्टूडेंट्स अवेल कर सकें। कवरेज क्या है? थर्ड, फिफ्थ, एट्थ और टेंथ स्टैंडर्ड्स के बच्चों को इसमें कवर किया जाता है। सर्वे हर तीन साल में होता है, इस बार चार साल में हुआ है। इसका पूरा फ्रेमवर्क एनसीईआरटी डेवलप करता है और एनसीईआरटी ही सर्वे को कंडक्ट भी करता है। थर्ड और फिफ्थ के बच्चों के लिए लैंग्वेज, मैथमेटिक्स और इन्वायरमेंटल स्टडीज में इवैल्यूएशन किया जाता है। एट्थ के बच्चे के लिए लैंग्वेज, मैथमेटिक्स, साइंस और सोशल साइंस में इवैल्यूएशन करते हैं। टेंथ के बच्चों के लिए language, mathematics, science, social science और इंग्लिश का भी इवैल्यूएशन किया जाता है। ये इवैल्यूएशन 22 डिफरेंट मीडियम्स ऑफ इंस्ट्रक्शंस में किए जाते हैं, मतलब अलग-अलग भाषा में पढ़ाई करवाई जाती है, तो हर भाषा में की जाने वाली पढ़ाई में ये सर्वे किए जाते हैं।
आर्टिकल स्टार्स प्रोजेक्ट के बारे में है। हाल ही में वर्ल्ड बैंक के द्वारा एड किए जाने वाला जो प्रोजेक्ट स्टार्स है उसे रिव्यू किया गया। ये बेसिक इंफॉर्मेशन है कि इस प्रोजेक्ट को असिस्ट किया जाता है वर्ल्ड बैंक के द्वारा। ऐसा नहीं कि कोई हाल फिलहाल का प्रोग्राम है जिसे वर्ल्ड बैंक असिस्ट कर रहा है। इसका फुल फॉर्म है strengthening teaching learning and result for states programme. नाम से क्लियर हो रहा है, जो बच्चों को पढ़ाई करवाई जाती है वो उसे अच्छे से सीख पा रहे हैं कि नहीं, और टीचिंग का मैकेनिज्म कैसा है, इसी चीज को लेकर कुछ परफॉर्मेंस रिव्यू किया गया होगा। इस पूरे प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट किया जाता है as a new centrally sponsored scheme. Centrally sponsored scheme का मतलब होता है कि राज्यों को भी अपना हिस्सा देना होगा। Department of school education and literacy इसकी देखरेख करता है। ये डिपार्टमेंट मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के तहत आता है। तो चूंकि स्टार प्रोजेक्ट, स्टार्स प्रोजेक्ट जो है वो एजुकेशन से ही एसोसिएटेड है, तो ऑब्वियसली मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का ही पार्ट होगा। उद्देश्य ये है, इंडिया में जो बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं उनको क्वालिटी एजुकेशन मिले, उसकी क्वालिटी को इम्प्रूव किया जाए, स्कूल एजुकेशन का जो गवर्नेंस है हम उसे बेहतर करें ताकि अनावश्यक टीचर्स एब्सेंट ना रहें और बच्चों को क्वालिटी एजुकेशन दी जाए। यहाँ पर जो फोकस है वो छह इंडियन स्टेट्स में है। वो छह राज्य कौन से हैं? पहला है हिमाचल प्रदेश, दूसरा है केरला, तीसरा मध्य प्रदेश, चौथा महाराष्ट्र, पांचवा उड़ीसा और छठा राजस्थान। चूंकि यहाँ पर केवल छह ही राज्य हैं तो मैं चाहूंगा कि आप इन छह राज्यों के नाम याद रखें जो स्टार प्रोजेक्ट के तहत हैं। मैं आपके लिए दोहराता हूं, हिमाचल प्रदेश, केरला, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा और राजस्थान। इस प्रोजेक्ट के तहत 250 मिलियन स्टूडेंट्स को फायदा हो रहा है जो 6 से 17 वर्ष की बीच के हैं।
Six to seventeen years. 1.5 million schools को इसमें कवर किया गया है और 10 मिलियन टीचर्स इसके एम्बिट में आ रहे हैं जो इस प्रोग्राम का फायदा उठा पा रहे हैं। इस प्रोग्राम में बेसिकली किया क्या जाता है, कोशिश ये रहती है कि स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और सब डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, यानी कि ब्लॉक या विलेज के लेवल पे हम स्कूल्स में इस प्रकार का इंप्रूवमेंट करें कि बच्चों की जो बेसिक एजुकेशन है वो अच्छी हो जाए। अगर बच्चे को क्लास वन टू थर्ड के बीच में बेसिक अंडरस्टैंडिंग डेवलप नहीं हुई, मतलब वो चीज़ों को अच्छे से पढ़ नहीं पा रहा है, लिख नहीं पा रहा है, बेसिक मैथमेटिक्स सॉल्व नहीं कर पा रहा है, तो आगे की उसकी पढ़ाई डामाडोल रहेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। हमें बेहतरी शुरुआत से ही करनी होगी और यही काम स्टार्स प्रोजेक्ट में किया जाता है। यहाँ पे सभी स्टेक होल्डर्स की डिमांड को एड्रेस करते हैं, जैसे कि जो पेरेंट्स हैं हम उन्हें इंक्लूड करें इस पूरे मैकेनिज्म में, उनके जरिए हम बढ़िया डेटा कलेक्ट कर सकते हैं कि स्कूल्स कितना बढ़िया काम कर रहे हैं, क्वालिटी ऑफ लर्निंग कैसी है, और जो वल्नरेबल सेक्शन से बिलोंग करने वाले बच्चे हैं हम उन पर स्पेशल फोकस कर सकते हैं। टीचर्स को इक्विप किया जाए, ये मानकर कि अगर हमें बेटर लर्निंग आउटकम चाहिए तो इसके सेंटर में टीचर्स ही होंगे। अगर टीचर्स कैपेबल हैं, अच्छा पढ़ाते हैं, तो बच्चों की एजुकेशन और क्वालिटी बेहतर होगी। हमें इंडिया का जो ह्यूमन कैपिटल नीड है उसे पूरा करना है। क्लास वन से लेकर थर्ड के बीच के जो बच्चे हैं उनको बेसिक अंडरस्टैंडिंग, कॉग्निटिव का मतलब उन्हें बेसिक इंफॉर्मेशन उनके पास हो, सोशल बिहेवियर वो अच्छे से सीखें, लैंग्वेज वो बढ़िया तरीके से समझते हों, ये सारी चीजें उन्हें आनी चाहिए, तभी वो आने वाले समय में अच्छी जॉब अवेल कर पाएंगे और एक क्वालिटी एजुकेशन अवेल कर पाएंगे। इस प्रोजेक्ट में दो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट हैं। पहला है कॉन्टिजेंसी इमरजेंसी रिस्पॉन्स कंपोनेंट। इसके तहत क्या किया जाता है, कई बार कोई नेचुरल या मैन मेड डिजास्टर आ जाता है, कोई हेल्थ डिजास्टर आ जाता है, जैसे कि कोविड आ गया, मैन मेड में कोई गैस लीक हो गया, नेचुरल में भूकंप आ गया, ऐसी कंडीशंस में अक्सर स्कूल्स को बंद कर दिया जाता है और बच्चों की पढ़ाई बुरी तरीके से प्रभावित होती है, स्कूल्स का क्लोजर हो जाता है, इंफ्रा डैमेज हो जाता है, फैसिलिटीज इनएडिक्वेट हो जाती हैं। इन that case CERC के तहत हम स्कूल्स को रीओपन करके उनका इंफ्रा जल्दी से रीबिल्ड करके जो एजुकेशन है उसे वापस से पेस में लाने की कोशिश करते हैं। दूसरा है परख। परख का फुल फॉर्म है performance assessment review and analysis of knowledge for holistic development. नाम से स्पष्ट है कि हमें परफॉर्मेंस को असेस करना है कि बच्चों की पढ़ाई कैसे हो रही है। ये एक नेशनल असेसमेंट सेंटर की तरह वर्क करता है, ये इसका दूसरा कंपोनेंट है। ये एक ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशन है, यूनियन एजुकेशन जो मिनिस्ट्री है वो इसे लीड करती है या उसी के अंडर में ये काम करता है। ये बेसिकली वो नॉर्म्स तैयार करते हैं, वो नियम कानून बनाते हैं जिनके आधार पर इंडिया में जो नॉलेज है या फिर बच्चों को जो पढ़ाई की जा, करवाई जा रही है उसका हम बढ़िया से असेसमेंट कर पाएं।
हमारा next article national multi dimensional poverty index के बारे में है। एक global multi dimensional poverty index होता है, उसी की तर्ज पे इंडिया ने अपना खुद का national multi dimensional poverty index तैयार किया है। इसे तैयार किया गया है Niti Aayog के द्वारा, जो कि बहुत ही अच्छी बात है।
जो एमपीआई है, नेशनल एमपीआई, ये ये देखेगा कि आखिर हम जो एसडीजी यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है 1.2, उसे कितना पूरा कर पा रहे हैं। अब भला सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 1.2 में है क्या? यहां पर मामला यह है कि हमें 2030 तक कम से कम जो आधी पॉपुलेशन पॉवर्टी में है, मेन की, वुमेन की, बच्चों की, उन्हें पॉवर्टी के बाहर निकालना है। ये हमारा टारगेट है 2030 का, और उसमें हम कितना काम कर पा रहे हैं ये हमें हमारा नेशनल एमपीआई बता देगा। अब मेथोडोलॉजी क्या यूज की जाएगी? मेथोडोलॉजी वही यूज की जाएगी जो ग्लोबल एमपीआई में यूज की जाती है, जिसे ओपीएचआई यानी कि Oxford poverty and human development initiative और यूएनडीपी यानी कि यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम ने तैयार किया है। अब इस जो मेथोडोलॉजी है उसमें तीन डायमेंशंस में 10 पैरामीटर्स या 10 इंडिकेटर्स इवेल्युएट किए जाते हैं। वो तीन पैरामीटर्स हैं health, education and living standard. 10 indicators कौन से हैं? 10 इंडिकेटर में पहला आता है न्यूट्रिशन, दूसरा चाइल्ड मोर्टेलिटी, तीसरा years of schooling, school attendance चौथा, और जो लिविंग स्टैंडर्ड है इसमें टोटल 6 पैरामीटर्स आते हैं। दो हज़ार कुकिंग फ्यूल मतलब गैस है या फिर चूल्हे पे खाना बन रहा है, सैनिटेशन सफाई है कि नहीं, पीने का साफ पानी है कि नहीं, बिजली है घर में कि नहीं, घर की छत कैसी है, कच्ची या फिर पक्की, एसेट मतलब दो पहिया चार पहिया वाहन है कि नहीं, ये सब इवैल्यूएशन में आता है। अब इसके तीनों जो भी एरियाज हैं या फिर डायमेंशंस हैं, आप उन्हें आसानी से याद कर सकते हैं। इसका शॉर्ट बनता है हेल्थ। अगर कोई व्यक्ति मल्टी डायमेंशनली पुअर है, मतलब अलग-अलग तरीके से पुअर है, तो आप कह सकते हैं कि उसकी जिंदगी हेल की तरह है। तो एमपीआई में जो डायमेंशंस है वो क्या है? हेल्थ, यानी कि हेल्थ, एजुकेशन और लिविंग स्टैंडर्ड। अब इसमें निकल के क्या आया? 51.91% जो इंडिया की पॉपुलेशन है वो मल्टी डायमेंशनली पुअर है। चिंता की बात है। सबसे खराब स्थिति बिहार की है। उसके बाद नंबर आता है झारखंड, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और मेघालय के। तो स्थिति अच्छी किसकी है? स्थिति अच्छी है केरला की। वहां पे केवल 0.71% ही मल्टी डायमेंशनली लोग पुअर है। इसके बाद पुदुचेरी, लक्षद्वीप, गोवा और सिक्किम आते हैं, जहां पर स्थिति तुलनात्मक रूप से ठीक है। करेक्शन करना चाहूंगा, लास्ट सेशन में जब हम बात कर रहे थे national multi dimensional poverty index के बारे में, तो मैंने आपको 10 इंडिकेटर्स बता दिए थे। एक्चुअली में वो 10 indicators global multi dimensional poverty index के थे। जो Niti Aayog का national multi dimensional poverty index है वो 10 नहीं बल्कि 12 इंडिकेटर्स इस्तेमाल कर रहा है अंडर 3 डायमेंशंस, जिनमें पहला है न्यूट्रिशन, दूसरा है चाइल्ड एंड एडोलेसेंट मोर्टेलिटी, तीसरा है एंटीनेटल केयर। एजुकेशन में आते हैं तो ईयर ऑफ स्कूलिंग और स्कूल अटेंडेंस कैलकुलेट किया जाएगा, और जब हम स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में आएंगे तो cooking fuel, sanitation, drinking water, electricity, housing, asset और बैंक अकाउंट को इवैल्यूएशन में लिया जाएगा।
अब चलते हैं अगले आर्टिकल पर। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि फर्स्ट अक्टूबर को international day of older person होता है और इसी दिन आपकी ministry of social justice and empowerment ने ऑर्गेनाइज किया था एक प्रोग्राम जिसका नाम है वयो नमन प्रोग्राम। इसके अंडर तीन मेजर इनिशिएटिव लॉन्च किए गए हैं। एक तो एल्डरलीज के लिए एक हेल्पलाइन नंबर इशू किया गया है जो है 14567।
इसके अलावा दो पोर्टल लॉन्च किए गए हैं। एक है सेज, जिसमें हम इंकरेज करेंगे इंटरप्रेन्योर्स को जो एल्डरली केयर में वर्क कर रहे हैं। सेज की फुल फॉर्म है senior care ageing growth engine. उसके अलावा दूसरा पोर्टल है आपका सेक्रेड पोर्टल। इसकी फुल फॉर्म है senior able citizen for re employment in dignity. यहां पे हम सीनियर सिटीजन्स को कनेक्ट कर रहे हैं उन प्राइवेट सेक्टर्स के साथ जो इन्हें जॉब प्रोवाइड कर सकते हैं। तो इस आर्टिकल में इतना ही। आइए चलते हैं अगले आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल है पैलिएटिव केयर के बारे में। यहां पे सबसे पहले हम समझते हैं कि पैलिएटिव केयर होता क्या है। मान लीजिए एक पर्सन है राम और इसे कैंसर है, जिसके कारण इसकी जान को खतरा है। अब इस सिचुएशन में जो इसे केयर प्रोवाइड की जाएगी ताकि इसकी जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है वो इंप्रूव हो सके, इसी को कहा जाता है पैलिएटिव केयर। तो यहां पे ये एक ऐसी अप्रोच है जहां पर हम क्वालिटी ऑफ लाइफ को अच्छा करने की कोशिश करते हैं उन पेशेंट और उनकी फैमिली के लिए जो लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज से लड़ रहे हैं। अब ये ना केवल आपका ह्यूमन राइट है, बल्कि ये एक मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है सभी हेल्थ केयर सिस्टम की भी। डब्ल्यू एच ओ के डाटा के अकॉर्डिंग अगर 10 लोगों को पैलिएटिव केयर की रिक्वायरमेंट है तो इनमें से सिर्फ एक को ही ऐसी केयर मिल पाती है। अब आने वाले समय में पैलिएटिव केयर की रिक्वायरमेंट और ज्यादा बढ़ने वाली है। इसके पीछे दो कारण हैं। एक तो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज का बर्डन जो है वर्ल्ड पे वो इंक्रीज हो रहा है, जिसके कारण आने वाले समय में ऐसी सर्विसेज की रिक्वायरमेंट और ज्यादा रहेगी। उसके अलावा जो वर्ल्ड की पॉपुलेशन है अब वो बूढ़ी होती जा रही है, और यही वो दूसरा कारण है जिसकी वजह से ऐसा कहा जा रहा है कि आने वाले समय में पैलिएटिव केयर की रिक्वायरमेंट और ज्यादा बढ़ने वाली है। अब बात की जाए रिसेंट पेंडेमिक की, तो इसकी वजह से हमें ऐसा लग रहा है कि आने वाले समय में पैलिएटिव केयर की रिक्वायरमेंट और ज्यादा बढ़ने वाली है। अब बात की जाए इंडियन पर्सपेक्टिव की, तो यहां पे मैं आपको बताना चाहूंगा डॉक्टर एम आर राजगोपाल, जो कि फादर है पैलिएटिव केयर के, इनके अकॉर्डिंग भारत में सिर्फ 1 से 2% ऐसे लोग हैं जिन्हें पैलिएटिव केयर मिल पाता है। उसके अलावा भारत ने national programme for palliative care launch किया था, जिसमें हम इंश्योर करते हैं कि सभी लोगों को क्वालिटी ऑफ पेन रिलीफ मिल सके। उसके अलावा जिन भी लोगों को पैलिएटिव केयर की रिक्वायरमेंट है उन्हें टाइमली ऐसी केयर मिल सके। साथ के साथ हम ये भी करने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे कि जो आपके हेल्थ केयर के वेरियस लेवल्स हैं हम उसमें इंटीग्रेट कर सके पैलिएटिव केयर को। इसके अलावा यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ये है कि केरला ने 2008 में ही पैलिएटिव केयर पॉलिसी को अपना लिया था। तो इस आर्टिकल में इतना ही, धन्यवाद।